जय हिंद बच्चों। कल परसों किसी ने व्हाट्सएप ग्रुप पे ही मुझे भेजा था कि पुलिस का पेपर कैंसिल हो जाने की वजह से अपनी सारी डिग्रियों को एक नवयुवक ने जला दिया और फांसी के फंदे पे झूल गया। तो ये देखिए, सबसे कायरता का काम अगर मैं कहूं तो वो आत्महत्या है, सुसाइड करना है, क्योंकि ये जीवन आपका है ही नहीं। जीवन आप समझते हो कि ये आपका जीवन है, लेकिन ये आपका जीवन है ही नहीं। जीवन आपके माँ बाप का है, भाई बहन का है, परिवार का है और सबसे बढ़कर के समाज का है। तो माता पिता, आप सोचते हो असफलता सफलता वो जीवन का हिस्सा है, वो मिलता रहता है आपका। आज आप असफल हो तो कल सफल भी आप होंगे। तो जीवन से निराश होकर के आप जीवन को जो खत्म कर लेते हैं, आप वो घटना ही, साथ ही साथ इलाहाबाद की भी एक दो घटना ऐसे सुनने को मिली। तो हमारी आपकी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम इस जीवन की खूबसूरती का आनंद लें। हाँ, थोड़ी सी कठिनाई जरूर हो सकती है। आप अक्सर देखते हो ना भाई, आप बीमार रहते हो तो जब तक ये आड़ी तिरछी रेखाएं आपके कम स्क्रीन पे चलता रहता है तब तक परिवार प्रसन्न रहता है। लाइन जब सीधी आ जाती है तो डॉक्टर सॉरी सॉरी कह देता है। तो जीवन जीने में उतार चढ़ाव तो आएगा ही आएगा आएगा आपका। एक सरकारी नौकरी, एक नौकरी के लिए हम अपना जीवन खत्म थोड़ी कर सकते हैं। नौकरी के लिए हम थोड़ी बने कि हम नौकरी ही करेंगे तभी हम जिंदा रह पाएंगे। करने में बहुत सारी चीज है, ये जीवन रहेगा, थोड़ी सी कठिनाई आएगी, लेकिन करने के लिए बहुत सारी चीजें हैं। और शायद हम सरकारी नौकरी से जितना उसमें तनख्वाह मिलती है उससे कई गुना हम कमा सकते हैं। बस अपने ऊपर आपको भरोसा रखना है। ये जो तत्क्षणिक निर्णय हम लोग लेते हैं, बस जानते हैं जो भी आदमी आत्महत्या करता है, डिप्रेशन में रहता है, तो डिप्रेशन एक तरह की बीमारी होती है। ये आप इसको बीमारी ही मानेंगे, ये कुछ नहीं है कि असफल हो गए इसलिए हम सुसाइड कर लिए, प्रेम में पड़ करके सुसाइड कर लिए, इसको करके, मतलब बहुत सारी चीजों से। तो अगर आपको कभी भी ऐसा लगे कि ऐसा कुछ हो रहा, देखिए सबसे सही चीज तो है, तो आप क्या करें, कोई भी मनोचिकित्सक से आप संपर्क करें। लेकिन उसके पहले भी अगर कहीं कोई चीज ऐसा आता है तो आप अपने परिवार वालों से सलाह मशवरा लीजिए। परिवार वाले अगर सलाह मशवरा आपको लगता है कि हम परिवार को नहीं बता पाते हैं, तो अपना एक ऐसा दोस्त जरूर बनाइए कि जहां आप अपनी बातें कह सकें। अगर मान लीजिए ऐसा दोस्त भी नहीं है, कुछ नहीं है, तो यार जंगल में जाओ, एक पेड़ के सामने अपनी भड़ास निकाल दो।
जीवन मतलब रो, रोना भी जरूरी होता है। कभी कभी होता है कि मर्द है यार, कैसे रोएंगे, कैसे कोई देख लेगा, वो ठीक है भाई, अपने आंसू दूसरे को नहीं दिखाना चाहिए, लेकिन मन की भड़ास आप अपने पेड़ के सामने जाकर के, जंगल में किसी पौधे के सामने उससे बात करो, अपनी बात निकाल दो, तो अंदर की भड़ास जब समाप्त हो जाएगी आपकी, तो एक नई एनर्जी आप महसूस करोगे। और सफलता पाने के लिए, सफलता क्या, जीवन जीने में एक नई लालसा आप में उत्पन्न होगी। क्योंकि आज का दौर एक ऐसा चल रहा, मैं जो महसूस कर रहा हूं, शायद हमारी पीढ़ी है एक ऐसी पीढ़ी है नाइन्टीज वाले, जो सबसे ज्यादा बदलाव देखे हैं। आज लोग यार दोस्त से ज्यादा मोबाइल में लगे रहते हैं, मोबाइल में बहुत सारी चीजें इधर उधर देखते रहते हैं, ठीक है, और जो ऐसी मनसा आपकी रहती है वही चीजें आप खोजते हो, सर्च करते हो, देखते हो, तो और उससे क्या उत्साह ना हो करके और आप डिप्रेशन में चले जाते हो। तो ये डिप्रेशन से हटने का सबसे आसान तरीका है, अगर परिवार वाले हैं तो उनसे बात करिए, नहीं तो दोस्त से बात किए, और कोई ना मिले तो दीवार से ही बात कर लो, पेड़ पौधे से बात कर लो, अपने चीजों को डाइवर्ट करने का प्रयास करो और देखोगे कि 10-5 मिनट में आपको उस निर्णय पे जो आपने पहले मतलब लेना चाह रहे थे वो क्षण जैसे ही खत्म हो गया तो एक जीवन जीने की एक अलग लालसा आप, आप में उत्पन्न होगी और जीवन को आप नए तरीके से देखना प्रारंभ कर देंगे। और खास करके तो आप टीचर हैं, टीचर हैं या टीचर बनने जा रहे हैं, तो ये आपकी जिम्मेदारी भी बनती है। आप मुसीबतों से मुंह मोड़ कर करके उसके बाद आप टीचर बनने का प्रयास कर रहे हैं, तो फिर कैसा ये प्रयास? आपका तो जिम्मेदारी बनता है कि समाज को नया रास्ता दिखाना, समाज को सही रास्ते पे ले जाना। और आपके जैसा नवयुवक 24-25 साल में आदमी इतना मैच्योर हो जाता है, ठीक, तो उसके बाद अगर ऐसा निर्णय लेता है तो वो कहीं ना कहीं वो निर्णय आपका सही नहीं होता है, ये कायरता पूर्ण निर्णय होता है। ये एक तरह से अगर कहें यहां से भी अगर चीजें ना हो तो ये इसको आप जैसे आम बीमारी होती है, सर्दी खांसी बुखार, <clears throat> पैर टूट जाना, हाथ टूट जाना, ठीक है, तो उसी तरह से ये भी एक तरह से मानसिक बीमारी है और इसको पहचानिए और डॉक्टर के पास जाने में कहीं गुरेज आप मत करिए। लेकिन ये निर्णय जो आप लोग लेते हैं, आप लोग मतलब मैं जो भी लिया इन्होंने, ठीक, तो इससे सीख लेने की जरूरत होती है। और दूसरा भी अगर ऐसा कोई लगे आपके आसपास, अपने यार दोस्त में ही, ये थोड़ा सा डिप्रेस है, अवसाद में जा रहा है, तो उसके साथ बोलिए, बैठिए, बतियाइए, उसके मन को कुरेदने का प्रयास करिए। एक बार जब उसका नजरिया बदल जाएगा तो फिर देखेंगे कि वो बहुत अच्छा करेगा ही करेगा। तो आप सबसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि इस तरह का फैसला आप बिल्कुल ना लें। सफलताएं असफलताएं मिलती रहती है, आपसे सफलता है, सफलता से आप नहीं है। आप ये जीवन रहेगा तो सफल तो होंगे ही होंगे। आप अच्छा एक बात बताइए कि रोज आपको मिठाई खाने को मिले तो क्या रोज आप मिठाई खा सकते हैं?
रोज मिठाई तो नहीं खा सकते ना, तीखा भी तो अनुभव होता है कि तीखा अनुभव है। जहां रोज चार दिन मिठाई खाएंगे, चार टाइम मिठाई देंगे तो आपको लगे नहीं यार कुछ सब्जी मिल जाए, कुछ नहीं तो कुछ नमक ही हल्का सा मिल जाए, तो वही तो जीवन है। तो जीवन में हमेशा मिठास ही नहीं मिलता है, लेकिन हाँ आपको क्या है, आज अगर खट्टा है अनुभव आपका तो कल आपको मीठा अनुभव भी ये जीवन देगा। तो ये अनमोल जीवन है और अनमोल जीवन पे केवल आपका अधिकार नहीं है, और अगर ये आपका अधिकार नहीं है तो आप ले कैसे सकते हो इसको। तो इसके लेने के बारे में 0.1% भी आपके मन में कभी भी आए तो आप जरूर से परिवार, दोस्त और उससे भी ना हो तो किसी डॉक्टर से संपर्क जरूर करें। और आप देखेंगे साल दो साल बाद आप उस निर्णय को जब याद करेंगे तो आपको खुद ही हंसी आएगी, ये मैं क्या निर्णय लेने जा रहा था। तो इतना ही कहना था, बड़ा मन दुखी हुआ। और आप युवा अगर ऐसा करेंगे तो भाई ये कहीं से उचित नहीं है, ना समाज के लिए है और ना ही, क्योंकि आप ना ही आपके लिए तो खैर नहीं ही होगा आपका, ठीक है। तो आप ऐसा निर्णय बिल्कुल ना लें। जय हिंद।